नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। वैश्विक बाजार में विस्तार आज के युग में किसी भी व्यवसाय के लिए एक महत्वपूर्ण कदम है। यह वीडियो उन रणनीतियों को प्रकाश में लाएगा जो व्यवसायों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सफलता प्राप्त करने में मदद कर सकती हैं। वैश्विक बाजार में विस्तार से पहले गहन बाजार अनुसंधान आवश्यक है। इसमें लक्षित बाजार की आवश्यकताओं, प्राथमिकताओं और सांस्कृतिक विशेषताओं को समझना शामिल है। उदाहरण के लिए, मैकडॉनल्ड्स ने भारत में अपने मेनू में शाकाहारी विकल्पों को शामिल किया ताकि स्थानीय सांस्कृतिक मान्यताओं का सम्मान किया जा सके। स्थानीयकरण का मतलब है अपने उत्पाद या सेवाओं को स्थानीय बाजार के अनुसार अनुकूलित करना। ये सिर्फ भाषा का अनुवाद नहीं है, बल्कि ब्रांडिंग, मार्केटिंग और उत्पाद प्रस्तावों का स्थानीय संस्कृति के अनुसार ढालना भी है। उदाहरण के लिए, नेटफ्लिक्स विभिन्न देशों में स्थानीय सामग्री निर्माण में निवेश करता है। वैश्विक बाजार में प्रवेश करते समय डिजिटल मार्केटिंग एक महत्वपूर्ण उपकरण है। सोशल मीडिया, ईमेल मार्केटिंग और एसईओ जैसे उपकरणों का उपयोग करके व्यवसाय विश्वव्यापी दर्शकों तक पहुँच सकते हैं। उदाहरण के लिए, ज़रा अपने फैशन शो की लाइव स्ट्रीमिंग सोशल मीडिया पर करता है। वैश्विक विस्तार में स्थानीय भागीदारों और वितरकों के साथ सहयोग एक महत्वपूर्ण रणनीति है। ये बाजार में प्रवेश करने की गति को बढ़ा सकता है और व्यवसायों को स्थानीय बाजार की जटिलताओं को समझने में मदद कर सकता है। उदाहरण के लिए, स्टारबक्स ने चीन में अलीबाबा के साथ सहयोग किया। वैश्विक बाजार में विस्तार के लिए मजबूत वित्तीय योजना और बजटिंग अत्यंत आवश्यक है। विभिन्न देशों के कर नियमों, मुद्रा परिवर्तन दरों और संचालन लागत को समझना और उन्हें अपनी वित्तीय योजना में शामिल करना जरूरी है। वैश्विक विस्तार में उत्पादन और आपूर्ति श्रृंखला की रणनीतिक योजना भी शामिल है। इसमें उत्पादन स्थलों, लागत कुशलता और त्वरित वितरण के लिए उपयुक्त स्थानों का चयन करना शामिल है। एप्पल अपने उत्पादों के लिए वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला का प्रबंधन कैसे करता है, यह एक प्रमुख उदाहरण है। वैश्विक विस्तार में विभिन्न देशों के विनियामक और कानूनी फ्रेमवर्क के अनुपालन को सुनिश्चित करना शामिल है। इसमें व्यापार लाइसेंस, डेटा सुरक्षा कानून और श्रम कानूनों का पालन करना शामिल है। जीडीपीआर और सीसीपीए जैसे डेटा सुरक्षा कानूनों का अनुपालन इसका एक हिस्सा है। वैश्विक विस्तार के लिए सांस्कृतिक संवेदनशीलता और समझ अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसमें विज्ञापन, ब्रांड मैसेजिंग और उत्पाद डिजाइन में स्थानीय सांस्कृतिक मूल्यों का सम्मान करना शामिल है। केएफसी ने चीन में अपने मेनू में स्थानीय व्यंजनों को शामिल करके बड़ी सफलता पाई। वैश्विक बाजार में विस्तार के लिए रणनीतियों का सफल कार्यान्वयन व्यवसायों को नए बाजारों में प्रवेश करने, ब्रांड जागरूकता बढ़ाने और लंबी अवधि में सफलता प्राप्त करने में मदद कर सकता है। व्यवसायों को अपने वैश्विक विस्तार की योजना बनाते समय इन रणनीतियों को ध्यान में रखना चाहिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।